नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मुंबई से सटे ठाणे के भिवंडी में भारी मात्रा में अवैध विस्फोटक बरामद किए गए हैं। क्राइम ब्रांच ने हजार जिलेटिन स्टिक और हजार डेटोनेटर के साथ तीन लोगों को अरेस्ट किया है। तीनों आरोपी पालघर के रहने वाले हैं। वहीं छात्रों को भड़काने के मामले में गिरफ्तार हिंदुस्तानी भाऊ को छुड़ाने से संबंधित एक ऑडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। अपील की गई है कि भाऊ को छुड़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा लोग पुलिस स्टेशन के बाहर इकट्ठा हो। इसी बीच बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन के प्रशंसकों के लिए एक अच्छी खबर आई है। उनकी मोस्ट अवेटेड फिल्म झूठ जल्दी ही सिनेमाघरों में रिलीज होगी। तो पुणे से सटे पिंपरी चिंचवड़ में एक व्यापारी को किडनैप करने के आरोप में एक पुलिस कांस्टेबल समेत आठ लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इन लोगों पर आरोप है कि इन्होंने 300 करोड़ रुपए की बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी की जबरन वसूली के लिए शेयर व्यापारी विनय नाइक को पुणे के तथावड़े के एक होटल से 14 जनवरी को किडनैप किया था। उधर पूर्व भाजपा सांसद किरीट सोमैया ने दावा किया है कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने रत्नागिरी के दापोली स्थित राज्य के परिवहन मंत्री अनिल परब के अवैध रिजॉर्ट को तोड़ने का आदेश दिया है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
मुंबई से सटे ठाणे के भिवंडी में क्राइम ब्रांच ने हजार जिलेटिन स्टिक और हजार डेटोनेटर के साथ तीन लोगों को अरेस्ट किया है। तीनों आरोपी पालघर के रहने वाले हैं। इतनी बड़ी मात्रा में अवैध विस्फोटक मिलने के बाद अब पूरे मामले में जांच शुरू हो गई है। महाराष्ट्र एटीएस की टीम भी मामले की जांच कर रही है। ताज़ा जानकारी के मुताबिक तीनों आरोपी एक इको कार में इसे लेकर आए थे और भिवंडी में किसी को सप्लाई करने वाले थे। जिन तीन लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है उनमें अल्पेश उर्फ बाल्या हिराजी पटेल, पंकज चौहान और समीर उर्फ साम्य रामचंद्र वेदगा शामिल है। Bomb disposal and destruction squad Thane की टीम बरामद विस्फोटक को जल्द इसे नष्ट करने का काम करेगी। इस मामले में निजामपुरा थाने में भारतीय विस्फोटक अधिनियम 1908 की धारा 286 के तहत केस दर्ज किया गया है। ये तीनों विस्फोटक को कहां तक पहुंचाने वाले थे, इसका पता लगाया जा रहा है। बरामद विस्फोटक की कीमत चार लाख पैंतालीस हजार रुपए बताई जा रही है। बता दें कि महाराष्ट्र में बिना लाइसेंस के फैक्ट्री से किसी को भी जिलेटिन की छड़ों को नहीं दिया जा सकता। ऐसे में अब इसे बनाने वाली फैक्ट्री के जिम्मेदार लोगों से भी इस मामले में पूछताछ की जाएगी।
छात्रों को भड़काने के मामले में हिंदुस्तानी भाऊ को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उसे 4 फरवरी तक अदालत ने पुलिस की हिरासत में भेजा है। इस खबर के बाद भाऊ के समर्थकों में खासी नाराजगी है। इन्हीं समर्थकों में से एक अमान ने सोशल मीडिया पर एक ऑडियो क्लिप वायरल किया है, जिसमें ये अपील की गई है कि भाऊ को छुड़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा लोग पुलिस स्टेशन के बाहर इकट्ठा हो, ताकि पुलिस पर दबाव पड़े और वो भाऊ के साथ ज्यादा सख्ती से पेश न आए। मुंबई के धारावी पुलिस स्टेशन में विकास जयराम पाठक उर्फ हिंदुस्तानी भाऊ और इकरार खान के नाम पर मुकदमा दर्ज किया गया था। जो ऑडियो क्लिप फिलहाल सोशल मीडिया पर वायरल है, उसमें कुछ इस तरह से अपील की गई है। मैं ग्रुप का एडमिन अमान बोल रहा हूँ। मैं बांद्रा से आया हूँ। मैंने वकीलों से पूछताछ की, भाऊ यहाँ नहीं है। भाऊ को निकालकर आधे से पौन घंटा हो चुका है। अभी वो धारावी पुलिस लॉकअप में है। ज्यादा से ज्यादा संख्या में जितना जल्दी हो सके यहाँ पहुँचे। मैं भी धारावी जा रहा हूँ। सबसे ज्यादा हमें यहाँ लड़कियों की मौजूदगी की जरूरत है। लड़कियाँ ज्यादा रहेगी तो पुलिस मारेगी नहीं। ये क्लिप भाऊ को पुलिस हिरासत में भेजे जाने के बाद की बताई जा रही है। बता दें कि सोमवार को मायानगरी मुंबई के धारावी इलाके के पास छात्रों ने बड़ा विरोध प्रदर्शन किया था। दरअसल 10वीं और 12वीं के छात्र एग्जाम को ऑनलाइन कराने की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे थे। इस दौरान हजारों छात्रों ने इलाके के रास्ते को तकरीबन घंटे भर तक रोक रखा था। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन की मोस्ट अवेटेड फिल्म झुंड लंबे समय से चर्चा में है। कोरोना के कारण मेकर्स को फिल्म की रिलीज डेट कई बार बढ़ाना पड़ा, लेकिन अब आखिरकार अमिताभ बच्चन को वापस एक्शन में देखने का समय आ ही गया है। फिल्म की नई तारीख सामने आई है और ताज़ा जानकारी के अनुसार ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी। इस बात की जानकारी खुद अमिताभ बच्चन ने ट्वीट करते हुए दी है। ट्वीट में लिखा है कि इस टोली से मुकाबला करने के लिए रहो तैयार, हमारी टीम आ रही है। झुंड आपके नजदीकी सिनेमाघर में रिलीज होगी। फिल्म झुंड एक स्पोर्ट्स ड्रामा है जो एनजीओ स्लम सॉकर के फाउंडर रहे विजय बारसे के जीवन पर आधारित है। फिल्म में अमिताभ बच्चन विजय बारसे के रोल में नजर आएंगे। आपको याद दिला दें कि झुंड का पोस्टर और टीजर काफी समय पहले ही रिलीज हो चुका है। मराठी सिनेमा के मशहूर डायरेक्टर नागराज मंजुले इस फिल्म को निर्देशित कर रहे हैं। अब फैंस को बिग बी की इस फिल्म के रिलीज का इंतजार है। हाल ही में सरकार ने थिएटर्स में 100% कैपेसिटी की अनुमति दी है, तो मेकर्स अपनी अपनी फिल्मों की रिलीज डेट अनाउंस करने में जुट गए हैं। अमिताभ बच्चन के समर्थकों में फिल्म को लेकर काफी उत्सुकता है। पुणे से सटे पिंपरी चिंचवड़ में एक व्यापारी को किडनैप करने के आरोप में एक पुलिस कांस्टेबल समेत 8 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इन लोगों पर आरोप है कि इन्होंने 300 करोड़ रुपए की बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी की जबरन वसूली के लिए शेयर व्यापारी विनय नाइक को पुणे के तथावड़े के एक होटल से 14 जनवरी को किडनैप किया था। इस केस में पुलिस कांस्टेबल तुकाराम खंडारे के साथ सुनील राम शिंदे, वसंत श्याम चौहान, फ्रांसिस टिमोटी डिसूजा, मयूर महेंद्र शिर्के, प्रदीप काशीनाथ काठे, संजय उर्फ निकी राजेश बंसल और शिरीष चंद्रकांत खोत को अरेस्ट किया गया है। Khandare Pune cyber crime cell के साथ काम कर चुका है। इसी दौरान उसे पता चला कि विनय नाइक के पास 300 करोड़ रुपए की बिटकॉइन है।
इसके बाद ही उसे किडनैप करने का प्लान बनाया गया। पिंपरी चिंचवड़ के पुलिस कमिश्नर कृष्णा प्रकाश ने बताया कि दिलीप तुकाराम खंडारे ही इस पूरे केस का मास्टरमाइंड है। उसी ने विनय नाइक का अपहरण करवाया और बिटकॉइन बेचने का प्रयास किया। नाइक को अपहरणकर्ताओं ने पुणे के एक होटल से उठाया था। उनके दोस्त ने अपहरण का केस दर्ज करवाया था। वाकड़ पुलिस स्टेशन की एक टीम उन्हें तलाशने के लिए लगाई गई और कुछ ही दिनों के प्रयास के बाद विनय नाइक अपने घर आ गए और आठ आरोपी भी गिरफ्तार हो गए। आरोपियों को पकड़े जाने का डर था, इसलिए उन्होंने विनय नाइक को छोड़ दिया। नाइक के घर आने के बाद हमने इस मामले में एक्शन लेते हुए आरोपियों को अरेस्ट किया है। पूर्व भाजपा सांसद किरीट सोमैया ने दावा किया है कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने रत्नागिरी के दापोली स्थित राज्य के परिवहन मंत्री अनिल परब के अवैध रिसोर्ट को तोड़ने का आदेश दिया है। प्रदेश भाजपा कार्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में सोमैया ने कहा कि परब के दो रिसोर्ट, साई रिसोर्ट एनेक्स और सी क्रॉन्च रिसोर्ट को तोड़ने का आदेश हुआ है। इन रिसोर्ट के निर्माण में सीआरजेड के नियमों का उल्लंघन हुआ है। रिसोर्ट तोड़ने का ये आदेश 31 जनवरी को जारी हुआ है। सोमैया ने कहा कि पर्यावरण मंत्रालय के आदेश में कहा गया है कि दापोली में समुद्र किनारे पर बनाए गए रिसोर्ट, साई रिसोर्ट एनेक्स और सी क्रॉन्च रिसोर्ट को तोड़ने के बाद पहले जैसी स्थिति बनाई जाए। भारत सरकार ने इस आदेश पर अमल के लिए Maharashtra coastal zone management authority को निर्देश दिया है। रिसोर्ट तोड़ने की जिम्मेदारी अथॉरिटी को दी गई है। भाजपा नेता ने कहा कि परब ने पर्यावरण नियमों का उल्लंघन करते हुए अवैध निर्माण किया है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाले मंत्री परब के खिलाफ कानूनी कार्यवाही भी करने को कहा है। भारत सरकार के पर्यावरण मंत्रालय ने विभागीय निदेशक Nagpur को इस संबंध में कानूनी कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। सोमैया ने कहा कि इसके पहले मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के विशेष सचिव मिलिंद नार्वेकर का अवैध बंगला तोड़ा गया था।
यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश और जयंत चौधरी का नाम लिए बिना कह दिया कि दो लड़कों की जोड़ी प्रदेश में दंगा कराने की साजिश के लिए आ रही है। योगी के पक्ष में अच्छी बात यह भी है कि अधिकतर सर्वेक्षण में उनके बढ़ते कद को दिखाया जा रहा है। वहीं आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में होने वाली कैबिनेट की बैठक में कर्मचारियों के रुके हुए डीए एरियर पे फैसला हो सकता है। इसी बीच भारत चीन पाक सीमा पर सुरक्षा दीवार बनाने जा रहा है। योजना के तहत हिमालय इलाकों के आखिरी गांव को किले में बदला जाएगा। इस किलेबंदी के लिए बजट में विशेष प्रस्ताव किए गए हैं। उधर बिहार में सीतामढ़ी के बाजपट्टी के बीडीओ संजीत कुमार तीन करोड़ से ज्यादा की संपत्ति के मालिक निकले। उनके शौक भी कमाल है कि जिसे पूरा करने के चक्कर में वे घुसखोरी की सीमाएं तक लांघ जाते हैं। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
हापुड़ में पिलखुआ के रामलीला मैदान में आयोजित प्रभावी मतदाता संवाद कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश और जयंत चौधरी का नाम लिए बिना कहा कि दो लड़कों की जोड़ी प्रदर्शन में आ रही है। यह दंगा कराने की साजिश के लिए आ रही है। पिछले पाँच साल से अपने बिलों में घुसे दंगाई अब बाहर आकर गर्मी दिखा रहे हैं। इनकी गर्मी 10 मार्च को पूरी तरह निकल जाएगी। इससे पहले उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में धौलाना के योगदान को याद करते हुए कहा कि भारत के प्रथम स्वतंत्रता समर में धौलाना के क्रांतिकारियों ने जो बलिदान दिया, उसे भुलाया नहीं जा सकता। उन्होंने सपा पर निशाना साधते हुए कहा कि सपा सरकार की सोच परिवारवादी और कार्य दंगावादी था। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर आपको यह फर्क स्पष्ट देखने को मिलता होगा। 2017 से पहले कोई सुरक्षित नहीं था, बेटियां स्कूल नहीं जा पाती थी, अराजक मंजर था, विकास की योजनाएं ठप पड़ी थी, गरीबों को शासन की योजनाएं नहीं मिल पाती थी, विकास का पैसा इत्र वाले के घर में दीवारों के पीछे कैद हो जाता था। मुजफ्फरनगर के दंगे, सहारनपुर का दंगा, बरेली, मुरादाबाद, रामपुर और यहाँ तक कि लखनऊ में मुख्यमंत्री की नाक के नीचे भी दंगे हुआ करते थे, लेकिन दंगाइयों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती थी। सपा सरकार की संवेदना दंगाइयों के साथ थी, दंगा पीड़ितों के साथ नहीं। स्थिति यह कि नौजवानों के लिए नौकरी निकलती थी तो चाचा भतीजा वसूली के लिए निकलते थे। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी आमने सामने है। सभी दलों ने अपने अपने अधिकांश उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी है। वहीं सर्वे एजेंसियों की भी रिपोर्ट सामने आ रही है। लगभग सभी में योगी आदित्यनाथ की लोकप्रियता सबसे अधिक दिख रही है। विभिन्न एजेंसियों के सर्वे में शामिल अधिकांश लोग उनके कामकाज से खुश नजर आ रहे हैं। यही कारण है कि वे दोबारा यूपी की कमान उनके हाथों में देने के लिए तैयार दिख रहे हैं। उत्तर प्रदेश में इस साल 10 फरवरी से 7 मार्च तक सात चरणों में मतदान होना है। वोटों की गिनती 10 मार्च को होगी। उत्तर प्रदेश में कुल 403 विधानसभा सीटों पर मतदान होगा। राज्य में कुल मतदान केंद्रों की संख्या एक लाख चौहत्तर हजार तीन सौ इक्यावन होगी और लगभग 15 करोड़ से अधिक मतदाता इस चुनाव में मतदान करने के पात्र होंगे। एक ओपिनियन पोल के अनुसार भाजपा और उसके गठबंधन सहयोगियों को लगभग 212 से 231 विधानसभा क्षेत्रों में जीत की उम्मीद है। समाजवादी पार्टी के नेतृत्व वाले गठबंधन के लिए एक से एक निर्वाचन क्षेत्रों पर कब्जा करने का अनुमान लगाया गया है। वहीं बसपा 10 से 16, कांग्रेस 9 से 15, अन्य 2 से 5 पर कब्जा कर सकती है। दूसरे जनमत सर्वेक्षण के परिणाम में बीजेपी को इस बार 223 से 235 सीटें मिलने की संभावना है। वहीं समाजवादी पार्टी को 145 सीटों से एक सीटें मिल सकती है। बीएसपी के खाते में 8 से 16 सीटें जाती दिख रही है। सर्वे के मुताबिक कांग्रेस को महज 3 से 7 सीटों पर संतोष करना पड़ सकता है।
आज यानी 2 फरवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक होगी। इस बैठक में कर्मचारियों के रुके हुए डीए एरियर पर फैसला हो सकता है। दरअसल केंद्रीय कर्मचारियों के 18 महीनों से रुके हुए डीए को जारी करने का फैसला अभी तक नहीं किया गया है, लेकिन जानकारी के अनुसार आज होने वाली कैबिनेट बैठक में इस पर फैसला हो सकता है। सरकार एक ही किश्त में डीए एरियर देकर निपटाने की योजना बना रही है। केंद्र ने कोविड 19 के कारण 1 जनवरी 2020 से डीए और डीआर के भुगतान पर रोक लगा दी थी। इस कारण केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स को 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक 18 महीने के डीए डीआर का भुगतान नहीं हो पाया है। अब इसके जल्द मिलने की उम्मीद है। एरियर भुगतान को लेकर भारतीय पेंशन भोगी मंच ने प्रधानमंत्री को चिट्ठी भी लिखी है। प्रधानमंत्री ने बीएमएस से अपील भी की है कि वो इस मामले में हस्तक्षेप करे और वित्त मंत्रालय को 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 के बीच रोके गए डीए डीआर के एरियर को जल्द जारी करने के निर्देश दे। सूत्र बताते हैं कि भुगतान को लेकर करीब सभी तैयारी कर ली गई है। प्रधानमंत्री की ओर से हरी झंडी मिलते ही इसे अंतिम रूप दे दिया जाएगा। बता दें कि केंद्रीय कर्मी काफी दिनों से इस लंबित एरियर को लेकर नाखुश है और कई स्तरों पर इसके लिए कोशिश कर चुके हैं। भारत चीन पाक सीमा पर सुरक्षा दीवार बनाने जा रहा है। योजना के तहत हिमालयी इलाकों के आखिरी गांवों को किले में बदला जाएगा। इस किलेबंदी के लिए बजट में विशेष प्रस्ताव किए गए हैं। इसके लिए सीमावर्ती गांवों के लोगों को विकास की यात्रा में जोड़ा जाएगा। सालों से सीमावर्ती गांवों से पलायन होता रहा है। देश की सुरक्षा के लिए यह पहलू ठीक नहीं है। इस बात को समझते हुए बजट में विशेष वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का ऐलान किया गया है। पीएम मोदी ने कहा कि हमारे अनेकों सीमावर्ती गांव टूरिस्ट स्पॉट बन सकते हैं। होम स्टे का नेटवर्क वहां खड़ा हो सकता है। प्रकृति प्रेमियों के लिए वह आकर्षक जगह है। कच्छ में मैंने रण उत्सव करके देखा है। लद्दाख, उत्तराखंड में यह बहुत मदद करेगा। सीमावर्ती गांवों में एनसीसी की गतिविधि भी चलाएंगे। इससे सीमा पर रहने वाले बच्चे एनसीसी में ट्रेंड होकर भविष्य में आसानी से सुरक्षा बलों में जा सकेंगे। इसके साथ ही राष्ट्र सुरक्षा से जुड़े एक और अभियान की घोषणा भी बजट में की गई है। पर्वतमाला योजना के तहत हिमालयी क्षेत्रों में आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा जाएगा। आवाजाही आसान होगी, सेना को भी बहुत सुविधाजनक होगा। इसका बड़ा लाभ हिमाचल, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, नॉर्थ ईस्ट में मिलेगा। पहाड़ों को लेकर सेना बहुत प्रतिभावान होते हैं। बिहार में सीतामढ़ी के बाजपट्टी के बीडीओ संजीत कुमार तीन करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति के मालिक है। उनके शौक भी कमाल के हैं, जिसे पूरा करने के चक्कर में वे घुसखोरी की सीमाएं लांघ गए। महाराजा स्टाइल में जीवन गुजारने की आदत ने उन्हें रिश्वतखोर बना दिया। पटना में करोड़ों का बंगला, मकान ऐसा कि गेट खोलते ही आंखें चौंधिया जाए। आर्थिक अपराध शाखा के मुताबिक संजीत ने अपनी पत्नी आरती के नाम से अकुत संपत्ति खरीदी। आर्थिक अपराध शाखा ने अनुमान लगाया है कि उनके पास वास्तविक आय से छियानवे प्रतिशत ज़्यादा संपत्ति है। मतलब जीवन बीमा, म्यूचुअल फंड और जेवरात में निवेश करने का कोई ऑप्शन नहीं बचा तो प्लॉट पर प्लॉट की खरीदी करने लगे, वो भी अपनी पत्नी के नाम पर। अब एक एक पैसे का हिसाब किताब हो रहा है। बीडीओ संजीत कुमार सिर्फ धन दौलत, शानो शौकत और जमीन का शौक नहीं रखते थे, बल्कि वो बंदूक की भी ख्वाहिश रखते थे। छापेमारी में लकड़ी के बक्से में 315 बोर की एक राइफल और 40 गोलियां भी बरामद की गई। इस संबंध में धनरुआ थाने में अलग से केस दर्ज किया गया है। संजीत कुमार मूलतः पटना जिले के धनरुआ गांव के ननौरी के रहने वाले हैं। इनके छोटे भाई सुजीत कुमार की पत्नी नीलू देवी हुलासचक वीर पंचायत की मुखिया है। इसी पंचायत में इनका गांव ननौरी भी आता है। पैतृक गांव में छापेमारी के दौरान मिले आर्म्स को लेकर अलग से एफआईआर दर्ज की गई।
एक अरबी फिल्म पर बवाल मच गया है। आरोप है कि इस फिल्म के जरिए अरब समाज को भ्रष्ट करने के साथ ही अरब देशों की संस्कृति को निशाना बनाने की कोशिश की गई है। तो नई स्टडी से अब उन उम्मीदों को झटका लगा है कि ओमिक्रॉन लहर के बाद कोरोना महामारी तेजी से खत्म हो सकती है। कोरोना वायरस के बहुत ही तेजी से फैलने वाले ओमिक्रॉन वेरिएंट का नया रूप बी ए पॉइंट टू और भी ज्यादा तेजी से फैल रहा है। वहीं अमेरिका के दक्षिणी राज्यों में आसमान से सात सौ सड़सठ किलोमीटर लंबी बिजली गिरने की पुष्टि हुई है। ये बिजली अमेरिका के तीन राज्यों में दिखाई दी थी और अब दुनिया के सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। इसी बीच पाकिस्तान की राजनीति में पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ की लंदन से वापसी को लेकर भूचाल मचा हुआ है। एक नेता ने तंज कसा है कि वे दोबारा शादी कर ले, क्योंकि उन्होंने खुद ब्रोकन हार्ट डिजीज से पीड़ित बताया है। उधर पाकिस्तान के सिंध प्रांत के घोटकी जिले में एक हिंदू व्यापारी की अज्ञात हमलावरों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
नेटफ्लिक्स की पहली अरबी फिल्म अशव वाला आज को लेकर अरब और मिस्र में बड़ा बवाल मच गया है। फिल्म के कुछ सीन्स ऐसे हैं जिन्हें देख लोग गुस्से से भड़क गए और फिल्म पर बैन लगाने की मांग कर रहे हैं। इस फिल्म में लीड हीरोइन को अंडरवियर उतारते दिखाया गया है। इसे देख मुस्लिम देशों में गुस्सा फूट पड़ा है। लोगों का कहना है कि इस फिल्म के जरिए अरब समाज को भ्रष्ट करने के साथ ही अरब देशों की संस्कृति को निशाना बनाने की कोशिश की गई है। लीड हीरोइन मोना जाकी मिस्र की बड़ी स्टार है। वहां के लोगों का मानना है कि आखिर उनके जैसी स्टार इस तरह का सीन कैसे कर सकती है। कई आलोचकों ने एक्ट्रेस पर आपत्तिजनक सीन्स का हिस्सा बनने पर विरोध जताया है। आलोचकों का कहना है कि ये फिल्म समलैंगिकता को बढ़ावा देने वाली है। ये मिस्र के समाज की नैतिकता और पारिवारिक मूल्यों पर हमला है। फिल्म की कहानी सात दोस्तों और उनकी डिनर पार्टी के इर्द गिर्द घूमती है। डिनर टेबल पर इन सात दोस्तों की निजी जिंदगी से जुड़े कुछ ऐसे खुलासे होते हैं कि आपसी रिश्ते ही बदल जाते हैं। ट्विस्ट तब आता है जब पार्टी की होस्ट सभी से एक गेम में हिस्सा लेने को कहती है। उस गेम में सारे दोस्त एक दूसरे के साथ अपने मैसेज, ईमेल और तस्वीरें एक्सचेंज करते हैं। यहीं से उनके आपसी रिश्तों की कड़ी अग्नि परीक्षा शुरू होती है।
कोरोना वायरस के बहुत ही तेजी से फैलने वाले ओमिक्रॉन वेरिएंट का नया रूप बी ए पॉइंट टू और भी ज्यादा तेजी से फैल रहा है। नई स्टडी से अब उन उम्मीदों को झटका लगा है कि ओमिक्रॉन लहर के बाद कोरोना महामारी तेजी से खत्म हो सकती है। खास बात यह है कि बी ए पॉइंट टू भारत में भी फैलने लगा है। स्टडी बताती है कि ओमिक्रॉन संक्रमण से उबर चुके लोगों में इतनी इम्यूनिटी नहीं बन रही जो बाकी वेरिएंट से संक्रमण को बचा सके। रिसर्च के मुताबिक संक्रमण के बाद पैदा होने वाली नेचुरल इम्यूनिटी वैक्सीन के बूस्टर डोज से पैदा होने वाली इम्यूनिटी की महज एक तिहाई है। यानी कोरोना के खिलाफ लड़ाई में वैक्सीन ही उम्मीद की किरण है। जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाई है वे संक्रमित हुए तो अपने संपर्क में आने वाले लोगों को तेजी से संक्रमित करेंगे। ओमिक्रॉन का ये लेटेस्ट वर्जन वैक्सीन लगवा चुके, यहाँ तक कि बूस्टर डोज लगवा चुके लोगों को भी चपेट में ले सकता है। हालांकि वैक्सीन लगवा चुके लोगों को वैक्सीन नहीं लगवाए लोगों के मुकाबले बहुत कम खतरा है। फिलहाल बी ए पॉइंट टू डेनमार्क के अलावा भारत, ब्रिटेन, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका, स्वीडन और नॉर्वे में फैल रहा है। कोरोना के नए नए वेरिएंट को झेल रहे लोगों के लिए ये जानकारी परेशान करने वाली है। समझा जा रहा था कि तीसरी लहर के कमजोर पड़ने के साथ ही अब आम लोगों की जिंदगी पटरी पर आ सकती है। अमेरिका के दक्षिणी राज्यों में आसमान से सात सौ सड़सठ किलोमीटर लंबी बिजली गिरने से लोग दहशत में आ गए थे। ये बिजली अमेरिका के तीन राज्यों में दिखाई दी थी और अब दुनिया के सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। इस बिजली गिरने को मेगा फ्लैश नाम दिया जा रहा है। बिजली गिरने की ये घटना 29 अप्रैल 2020 को हुई थी, लेकिन अब उसे स्पेस तकनीक की मदद से नापा गया है। ये मेगा फ्लैश सात सौ सड़सठ किलोमीटर के बराबर था, जो न्यूयॉर्क शहर, कोलंबस और ओहियो की कुल दूरी के बराबर है। मेगा फ्लैश आम बिजली गिरने की तरह से नहीं होते हैं। ये विशाल टेढ़ा मेढ़ा इलेक्ट्रिक होता है जो एक विद्युतीकरण से युक्त बादल से दूसरे में जाता है। ये बहुत तेजी से होता है। एक विशाल तूफान मेगा फ्लैश को सैकड़ों किलोमीटर दूर तक जाने में मदद करता है और 10 सेकंड से ज्यादा समय तक आकाश में प्रकाश रहता है। ये मेगा फ्लैश ह्यूस्टन के दक्षिणी हिस्से में तूफानी बादलों और बारिश के बीच हुआ था। कल ही विश्व मौसम विज्ञान संस्थान ने इस बात का प्रमाण दिया कि ये बिजली दुनिया में सबसे लंबी दूरी तक गिरी थी। ये पहले गिरी बिजली से 60 किलोमीटर ज्यादा थी। इससे पहले सबसे लंबी बिजली गिरने का रिकॉर्ड अक्टूबर 2018 में ब्राजील में बना था। विश्व मौसम विज्ञान संस्थान ने उरुग्वे और उत्तरी अर्जेंटीना के बीच जून 2020 में दिखाई दिए एक और मेगा फ्लैश को भी मान्यता दी। ये मेगा फ्लैश करीब 17.1 सेकंड तक बना रहा था। पाकिस्तान की राजनीति में पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ की लंदन से वापसी को लेकर भूचाल मचा हुआ है। नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के लाहौर हाई कोर्ट में एक मेडिकल रिपोर्ट दाखिल करके कहा है कि उनके डॉक्टर ने लंदन छोड़कर नहीं जाने की सलाह दी है। पीएमएलएन नेता की इस मेडिकल रिपोर्ट पर अब इमरान खान के राजनीतिक सलाहकार शहबाज गिल ने निजी हमला बोला है।
गिल ने नवाज शरीफ पर तंज कसते हुए कहा कि उनकी हेल्थ रिपोर्ट में अप्रत्यक्ष रूप से इशारा किया गया है कि वे दोबारा शादी कर ले, क्योंकि उन्होंने अपने मरीज को ब्रोकन हार्ट डिजीज से पीड़ित बताया है। नवाज शरीफ की पत्नी की कैंसर से मौत हो गई है। गिल का दावा है कि जो बीमारी नवाज शरीफ को हुई है वह केवल महिलाओं में होती है। नवाज शरीफ साल 2019 में इलाज कराने के नाम पर चार सप्ताह के लिए लंदन चले गए थे। नवाज शरीफ बार बार कह रहे हैं कि वे देश लौटेंगे, लेकिन कब आएंगे ये नहीं बता रहे हैं। नवाज शरीफ ने अपनी ताज़ा मेडिकल रिपोर्ट को अब हाई कोर्ट में दाखिल किया है। इस मेडिकल रिपोर्ट के सामने आने के बाद इमरान खान के राजनीतिक सलाहकार ने डॉक्टर फियाज पर हमला बोला है और कहा है कि वह भारतीय मूल के हैं। उन्होंने ये भी दावा किया है कि मार्च 2011 में बॉलीवुड स्टार प्रियंका चोपड़ा और डॉक्टर शॉल के बीच एक फ्लाइट में विवाद हो गया था। पाकिस्तान के सिंध प्रांत के घोटकी जिले में एक हिंदू व्यापारी की अज्ञात हमलावरों ने गोली मारकर हत्या कर दी। मारे गए हिंदू व्यापारी की पहचान सुतान लाल देवान था। सुतान ने पुलिस से गुहार लगाई थी कि उन्हें हत्या की धमकियां दी जा रही है, लेकिन पाकिस्तानी पुलिस के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। हमलावरों ने सुतान को धमकी दी थी कि अगर जीना चाहते हो तो भारत चले जाओ। पाकिस्तान पर मर मिटने वाले सुतान ने कहा कि वह अपनी मातृभूमि को छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। रिपोर्ट के मुताबिक सुतान एक कपड़ा फैक्ट्री का उद्घाटन करके लौट रहे थे और रास्ते में ही उन पर हमला हो गया। इस हमले में उनके एक रिश्तेदार हरीश कुमार घायल हो गए हैं और उन्हें रहीम यार खान के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया है। ऐसा दूसरी बार है जब एक व्यापारी के जीवन को निशाना बनाया गया है। हमले में घायल सुतान लाल का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। इस वीडियो में सुतान लाल कह रहे हैं कि उन पर हमला हुआ है और उनकी जान खतरे में है। इस हत्याकांड के बाद स्थानीय हिंदू और मुस्लिम समुदाय ने दहर के पुलिस स्टेशन के सामने प्रदर्शन किया। उन्होंने हत्यारों की तुरंत गिरफ्तारी की मांग की। व्यापारी की हत्या के विरोध में पूरे कस्बे में दुकान बंद रही। पाकिस्तान की विपक्षी पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज गुट ने हत्याकांड की निंदा की और कहा कि एक ईसाई की हत्या के बाद अब एक हिंदू नागरिक की हत्या कर दी गई। देश में अल्पसंख्यकों को सबसे ज्यादा खतरा मंडरा रहा है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।